हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-04 के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं दिसंबर 2023 का एग्जाम सेशन चल रहा है। आज आपका 12 दिसंबर, अभी से कुछ घंटे पहले MA History MHI-04 का एग्जाम खत्म हुआ है। तो चलिए आज की इस वीडियो के अंदर में आज के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करते हैं, देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन आए हुए थे, क्वेश्चंस के पैटर्न क्या था और उनके अंदर में आंसर किस तरह से लिखा जाना था। सबसे पहले अगर आपके क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो 3 घंटे का टाइम मिला था क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए। 100 नंबर का पेपर आया हुआ था और वर्ड लिमिट को फॉलो जरूर करना था। 500 वर्ड के अंदर में आपको 20 नंबर के क्वेश्चन का आंसर देना था। सबसे पहले अगर हम अपने पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ें तो पहला क्वेश्चन के अंदर में पूछा गया मौर्य राज्य की प्रकृति की चर्चा कीजिए। आज अगर आपने मॉर्निंग की वीडियो देखकर गए होंगे तो ऑलमोस्ट मॉर्निंग की वीडियो मैंने 10 चैप्टर बताया था, 10 से 11 चैप्टर बताया था और ऑलमोस्ट हर एक चैप्टर से एक एक क्वेश्चन आया हुआ है। एक भी ऐसा चैप्टर नहीं था जो छूट गया हो, हर एक चैप्टर से क्वेश्चन आया हुआ है। मौर्य राज्य की प्रकृति की चर्चा कीजिए, ये आपका पहला चैप्टर का ही क्वेश्चन है जिसके अंदर मैंने ये बताया था कि क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जा सकता है, भू सीमांकित राज्य, ठीक है, बौद्ध शासनकाल के अंतर्गत भू सीमांकित राज्य या फिर मौर्य राज्य की प्रकृति के बारे में पूछा जा सकता है। अब देखो क्षेत्रीय राज्य से साम्राज्य का उदय किस प्रकार से हुआ। अगर स्टार्टिंग में, जैसे आज भारत अखंड भारत आपको देखने के लिए मिलता है, क्या स्टार्टिंग में अखंड भारत था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। छोटे छोटे कई सारे टुकड़ों में बटा हुआ था। 1947 में भारत जब आजाद हुआ ना, तो भारत के पास 565 टुकड़े थे, उसको जोड़ा गया, 565 टुकड़ों को जोड़कर पूरा भारत दिखता है। और आज जिस स्वरूप में ना वो 565 टुकड़ों को जोड़कर बना है, ठीक है, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा, बहुत बार सुना होगा। तो सेम मौर्य टाइम के काल में ना, अगर मौर्य टाइम पीरियड को देखते हो तो उस समय मौर्य टाइम पीरियड के अंदर में भी भारत पूरा 16 जनपदों में बटा हुआ था। पूरा मौर्य साम्राज्य 16 जनपदों में बटा हुआ था। उसके अंदर में अलग अलग राजा थे, सबकी अलग अलग शासन व्यवस्था, प्रशासन व्यवस्था थी। तो उसको एक साथ लाया गया, किस तरीके से उसको रेगुलेट किया गया, किस तरह से प्रशासन व्यवस्था कायम किया गया, ठीक है, उनके अंदर में क्या प्रशासन व्यवस्था के रूल रेगुलेशंस बनाए गए, उसके आधार पर आप यहाँ पे बात करते हो। उसकी जानकारी के स्रोत क्या है, कहाँ से हमें पता चलता है इसके बारे में कि इस तरह से चीजें रही। तो इसके अंदर में हमें पता चलता है मौर्य साम्राज्य के जो टाइम पीरियड के अंदर में जो भी ग्रंथ मिले, ठीक है, यात्रा वृत्तांत मिला, जो भी धार्मिक ग्रंथ मिले, उनके आधार पर हम बोलते हैं। अगर आप देखोगे तो मौर्य साम्राज्य की जो महत्वपूर्ण पुस्तक है अर्थशास्त्र नामक पुस्तक जानी जाती है, जो मेगास्थनीज के द्वारा यात्रा वृत्तांत लिखा गया था इंडिका नामक पुस्तक, उसको हम सोर्स के तौर पे लेके चलते हैं। बौद्ध धर्म और जैन धर्म के जो धार्मिक ग्रंथ है उसके अंदर में भी उनके अनुयायियों द्वारा जो लिखे गए चीजें मौर्य टाइम पीरियड के, तो उसके थ्रू भी हमें पता चलता है कि मौर्य साम्राज्य के राज्य की प्रकृति किस प्रकार की थी, राज्य का स्वरूप किस प्रकार का था, किस तरह से रूल रेगुलेशन चीजें की जाती थी, इसके बारे में पता चलता है। इसके अंदर में क्या होता था कि जो राजा का पद होता था ना, सबसे प्रमुख पद पे राजा होता था, बाकी जो 16 जनपद हुआ करते थे वो एक राज्य के तौर पे कार्य करते थे, जैसे प्रधानमंत्री और बाकी नीचे के मुख्यमंत्री हैं, इस तरीके से वो कार्य किया जाता था। तो किस तरह से राजा का ही ऑर्डर सर्वोपरि माना जाता था, ये सारा कुछ यहाँ पे आपको इसके अंदर में पढ़ना है, जो ऑलरेडी मैंने करवा रखा है आपको वीडियो के अंदर में। अगर आप देख कर गए हो तो अच्छे नंबर से आपने किया होगा, अच्छे तरीके से किया होगा, अच्छे नंबर भी आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया कि प्रारंभिक मध्यकालीन राज्य व्यवस्था के अध्ययन संबंधित विभिन्न दृष्टिकोणों का वर्णन किया। देखो, अगर आप ना राज्य व्यवस्था मतलब राज्य को किस तरह से चलाना है, स्टार्टिंग का जो मिडाइवल टाइम पीरियड था उस समय में राज्य व्यवस्था को चलाने को लेकर अलग अलग दृष्टिकोण समझ में आता है, अलग अलग लोगों का अलग अलग विचारधारा था, किस तरह से चलाया जा सकता है किस तरह से नहीं। अगर आप देखोगे दक्षिणी भारत के अंदर में ना, तो जो चेर चेन पांड्यन जो जितने भी आते हैं ना, पल्लव पांड्यन चोल चेर इन सब, तो कुछ जगहों पे ना पितृवंशिक आधार पर था, उत्तराधिकारी का जो नियम था पितृवंशिक आधार पर था। कुछ जगहों पर आपको मातृवंशी आधार पर दिखेगा। पितृवंशी में क्या होता है कि पिता के बाद उसका पुत्र, उसका बाद उसका पुत्र, ठीक है, मेरे पिता के बाद मैं बनूंगा, मेरे बाद मेरा पुत्र बनेगा, उसके बाद उसका पुत्र बनेगा, ये सिलसिला चलता रहता है। और अगर आप मातृवंशी की बात करोगे तो मातृवंशी की बात क्या, वहां पे पिता का मतलब मेल पर्सन का कोई रोल नहीं रहता वहां पे। जैसे मान लो मेरी मेरी माँ बनी रानी, उसके बाद मेरी बहन, उसके बाद फिर उसकी लड़की, फिर उसके बाद उसकी लड़की, जो पावर का ट्रांसफर होगा ना वो सिर्फ औरतों के अंदर में ही होगा, आदमियों का वहां पे कोई रोल नहीं रहता, इस तरीके से देखा, ठीक है। तो कुछ जगहों पे मातृवंशी आधार पर था, पर कुछ जगहों पे आपको पितृवंशी आधार पर देखने के लिए मिलता है। प्रशासन व्यवस्था के अंदर में व्यापार का स्वरूप किस तरीके से विकसित किया जा सकता है उसके बारे में बात किया जाता है। शहरी केंद्रीकरण, जो किस तरह से व्यापार का केंद्रीकरण स्वरूप विकसित किया जा सके इसके बारे में बात किया जा सकता है, ठीक है। ये सारा कुछ आपको यहाँ पे डिफाइन करना होता है। जैसे आप दिल्ली के अंदर में एग्जांपल लेके चलो कि दिल्ली का सीपी एरिया है या सदर बाजार है या कन्नाड वो मतलब करोल बाग है, ये बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड एरिया है जहाँ पे ना व्यापार किया जाता है, व्यापार के लिए जाना जाता है कि करोल बाग गए, गांधी नगर गए, सदर बाजार गए, सीपी गए, ठीक है, वो एक तरह से व्यापार का केंद्र के तौर पे है। तो किस तरह से ना राज्य की व्यवस्था को चलाने के लिए, अर्थव्यवस्था को सुचारू रूप से आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है, विकास करने के लिए केंद्रीकृत व्यापार केंद्रों का निर्माण किया गया, ठीक है, किस तरह से चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए रूल रेगुलेशंस बनाए गए, पैमाना तय किया गया, वो सब कुछ आपको यहाँ पे डिफाइन करना, ठीक है। अलग अलग दृष्टिकोण क्या थे, किसका क्या मानना था, वो भी आप यहाँ पे बताओगे अच्छे तरीके से, यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर बन जाता है। सेकंड क्वेश्चन समझ में आता है। थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन भी मैंने आपको करवा रखा था, सुबह वाले क्वेश्चन में भी बताया था कि विजयनगर से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा ही आएगा। विजयनगर राज्य की प्रकृति क्या है, तो भैया देखो विजयनगर का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और विजयनगर की जब हम बात करते हैं ना तो वन ऑफ द मतलब मान लो पॉपुलर इस जगह में से एक आ जाता है आपका विजयनगर, जिसका ना विकास बहुत अच्छे तरीके से हुआ, कई सारे ग्रंथ मिलते हैं इसका। अगर आप देखो प्रशासनिक व्यवस्था, शासन व्यवस्था, तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने के लिए मिलता है, ठीक है। दो नदियों के बीच में घिरा हुआ था, तुंगभद्रा के नदी के किनारे में बसा हुआ था, कृष्णा और कावेरी नदी के बीच में बहता बह, स्थित था। साथ ही साथ इसका जो अपोनेंट था ना, जिसके लिए मतलब दोनों का प्रतिद्वंदी के तौर पे बहमनी राज्य को माना जाता था। इसके राज्य के अंदर में किस तरह से व्यापार व्यवस्था था, साम्राज्य व्यवस्था था, राज्य व्यवस्था था, शहरीकरण की व्यवस्था थी, ठीक है, नगरी का विकास, शहरीकरण का जो पूरा प्रक्रिया किस प्रकार से विकसित हुआ, वो सब कुछ आपको देखने के लिए मिलता है। राजा किस तरह से रूल करता था, ठीक है, किस तरह से प्रशासन व्यवस्था के अंदर में अलग अलग वर्गों के अंदर में सभी चीजों को बांटा गया था।
सैनिक के रख रखाव के लिए टोटल सात से आठ पार्ट में बांटा गया था कि घोड़े को रख रखाव के लिए एक अलग आदमी होगा जो उसको रेगुलेट करेगा, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है वो देगा, बाकी चीज़ के लिए किसी और आदमी को नियुक्ति की जाएगी। तो जैसे आज के समय मिनिस्ट्री होती है ना कि भैया कृषि मंत्रालय ये है, रेल मंत्रालय ये है, तो उस तरीके से मिनिस्ट्री का डिवाइड किया गया था विजयनगर साम्राज्य के अंदर में, वो आपको देखने के लिए मिलता है। तो किस तरह के राज्य की प्रकृति रही, क्या शासन व्यवस्था था, क्या प्रशासन व्यवस्था था, ठीक है, किस तरह से रूल रेगुलेशन किया जाता था, ठीक है, ये आपको यहाँ पे डिफाइन करना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर में पूछा गया मुगल राजस्व सिद्धांत की जो मुख्य विशेषता है उसको क्या था वो बताना है। देखो अगर आप बात करते हो मुगल राजस्व के बारे में तो किस तरह से ना उनका पूरी जो व्यवस्था थी वो चल रही थी, ठीक है, किस तरह से पूरी व्यवस्था चल रही थी, रूल रेगुलेशंस क्या था और कर व्यवस्था किस तरह से इंप्लीमेंट किया गया समाज के अंदर में, ठीक है, कर व्यवस्था अलग अलग तरह के करों को लाया गया मुगल साम्राज्य के अंतर्गत में, ठीक है, आर्थिक रूप से किस तरह से उनको सक्षम बनाया गया, भूमि को लेकर किस तरह के रूल रेगुलेशन को इंप्लीमेंट किया गया, और पैमाने के आधार पर अगर आप व्यापार कर रहे हो तो व्यापार के लिए एक पैमाना भी इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है, तो पैमाने को लेकर क्या चीज़ें बोली गई उसको यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे कि राजस्व व्यवस्था प्रॉपर तरीके से मुगल साम्राज्य के अंदर में गया था, उसके सिद्धांत क्या थे वो आपको यहाँ पे पता, ये भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था, ठीक है। आपका जो पांचवा क्वेश्चन आता है टिप्पणी वाला क्वेश्चन है कि भैया दो पे टिप्पणी लिखिए, तो सुंग और कवक के बारे में लिख सकते हो। गण संघ क्या होता है, गण मतलब लोग होता है, संघ मतलब पूरा शासन व्यवस्था, जो पूरा जो लोगों का समूह संघ जिसे हम बोलते हैं संघ, गण संघ के बारे में लिख सकते हो, हैदराबाद राज्य के बारे में लिख सकते हो, ठीक है, हैदराबाद राज्य, अवध, ठीक है, आपको इसके बारे में मैंने पढ़ाया था कि जब वो स्वतंत्रता की बात हुई थी अठारहवीं शताब्दी के बाद में, मुगल पतन के बाद, तो अवध हैदराबाद जैसे राज्य जो थे अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लग गए थे, अपने आप को खुद ही मेन मानने लग गए थे। तो ये चीज़ आपको देखने के लिए मिल जाएगा। पुर्तगालियों का आगमन किस प्रकार से हुआ, ये वाला क्वेश्चन भी मैंने करवा रखा था, तो ये इनको आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। आगे बढ़ोगे तो क्वेश्चन नंबर सिक्स जहाँ पे हम बात करते हैं भारत में देसी रियासतों का उदय की रूपरेखा किस प्रकार से रही। अगर आप देसी रियासतों के उदय की बात करोगे ना तो स्टार्टिंग से ऐसा नहीं था कि सब पाँच सौ पैंसठ टुकड़ों में भारत बटा हुआ था, ठीक है। जब मुगल सत्ता का अंत हुआ ना, जैसे मुगल सत्ता का पतन हुआ, तो जितने भी भारत के अंदर में ना जो देसी रियासतों के अंतर्गत आते थे, उन्होंने अपने आप को स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर दिया कि मैं स्वतंत्र, ठीक है। जो भी जैसे मुगल सत्ता के अंतर्गत क्या हुआ कि इतना बड़ा क्षेत्र है, मान के चलते फॉर एग्जाम्पल इतना बड़ा क्षेत्र है, तो राजा इस जगह पे बैठा हुआ है, तो राजा हर जगह तक जाके पूरा वो नहीं कर सकता ना, सिक्योरिटी नहीं कर सकता, हर जगह पे अपना कंट्रोल नहीं कर सकता। तो राजा ने क्या किया, इसको कई सारे पार्ट्स में बांट दिया कि चल इधर से इधर हो गया, ऐसे हो गया, ठीक है, ऐसे हो गया, ऐसा कर करके ना उसने पार्ट में बांट दिया, ठीक है। अब नंबर डाल दिया उसने, एक नंबर, दो नंबर, ठीक है, ऐसे कर दिया, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर, ऐसा करके उसने पार्ट्स में बांट दिया। अब इसका मेन चीज़ क्या हुआ कि अब राजा को ना अगर मान लो दो नंबर की तरफ से कोई अटैक भी कर रहा है ना, तो राजा को यहाँ से आने की जरूरत नहीं है। उसने दो नंबर वाला जो बंदा है ना उसको कुछ अधिकार दिया, वो खुद ही वहां पे संभाल लेगा किस तरह से क्या चीज़ है। सेम तरीके से अगर मान लो इधर आठ नंबर वाले पे कोई अटैक कर रहा है तो राजा को आने की जरूरत नहीं है कि मैं राजा जा रहा हूँ लड़ने के लिए या सेना भेज रहा हूँ, अगर ऐसी जरूरत पड़ी तो आएगा। बट नॉर्मली उस टाइम पर जो इमरजेंसी टाइम रहेगा ना, इमरजेंसी टाइम पे आठ नंबर वाले के पास खुद इतने अधिकार होंगे, सेना होगी कि वो संभाल लेगा।
अगर एक नंबर वाले के पास अटैक कर रहा तो ये भी सेम इसी तरह से प्रोसेस। पर जब मुगल सत्ता का अंत होने लगा ना, जो वहाँ के मेन राजा थे वो इतने कमजोर होने लगे, उनकी जो प्रशासन व्यवस्था था जब डगमगाने लगा ना, तो इसके बाद ये जितने भी नंबर थे ना अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया, भैया कि मैं खुद ही राजा हूँ, मैं किसी की बात नहीं मानता, मैं किसी के अधीन नहीं हूँ, अपने आप को स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर दिए। और यहीं से देखा जाता है कि देसी रियासतों का उदय हुआ और आपस में जो टकराव था ना देसी रियासतों का, किस तरह से टुकड़ा हुआ, किस तरह से तख्ता पलट किया गया, वो सब भी एक कारण बनता है। और ब्रिटिश सरकार के द्वारा भी ना कई सारे साम्राज्यों को पतन करके यहाँ पे देसी रियासतों का उदय करवाया गया, ठीक है, वहाँ पे दे, देसी रियासतों का जन्म दिया गया। तो ये भी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने के लिए, ठीक है, एक्सप्लेन कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करूँ तो क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर में पूछा गया, प्राचीन भारत में न्याय की विभिन्न परंपराओं की चर्चा कीजिए। इस वाले क्वेश्चन को लेकर बहुत सारे बच्चों ने मुझे कमेंट किया है व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर में कि सर ये वाला मैंने ऐसा किया, ठीक है नहीं ठीक है, आप बता दो। मैंने अभी तक रिप्लाई नहीं दिया है, मैं बस वेट कर रहा था इस वीडियो के अंदर में ही बताऊं, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स ने पर्सनल मैसेज भी किया तो उनको तो मैंने बता दिया था, बट अभी ये वीडियो के अंदर में बात करते हो और फिर मैं वीडियो भी शेयर कर दूंगा और उनको बता। देखो, भारत की जब आप न्याय व्यवस्था की बात करते हो ना, तो आज के समय में अगर मान लो सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत आता है सारा न्याय व्यवस्था, जो हमारा कोर्ट है, सिस्टम है, कानून व्यवस्था, उसके अंतर्गत आता है न्याय व्यवस्था कि किसको क्या सजा देना है। अगर कोई मर्डर करके जा रहा है तो उसके लिए क्या सजा होगा, ठीक है, कोई चोरी करके जा रहा है तो उसके लिए क्या सजा होगा, ठीक है, किसी ने गाली देकर गया सिर्फ तो उसके लिए क्या सजा होगा, कोई मान लो छुट्टी काट के गया तो उसके लिए क्या सजा होगा। तो एक प्रॉपर प्रक्रिया है कि किसका क्या कानून व्यवस्था है। तो उस टाइम पे तो संविधान बना नहीं था कि भैया डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एकदम प्राचीन भारत के अंदर में ही पैदा होते ही, भारत का ना जन्म होते ही बना दिया था उन्होंने संविधान, ऐसा कुछ था नहीं। तो स्टार्टिंग में क्या था, धार्मिक आधार पर, जो धार्मिक सद्भावना, जो धार्मिक आधार पर ना फैसला किया जाता था। चाहे आप हिंदू धर्म की बात करो, चाहे इस्लाम धर्म की बात करो, चाहे आप क्रिश्चियन धर्म की बात करो, धार्मिक आधार पर फैसला किया जाता था। और प्रमुख तौर पर अगर आप हिंदू धर्म की बात करोगे ना, भारत की बात करोगे, तो राजाओं को सर्वोपरि माना जाता था। जिस तरह आज हम जज को देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जज है, मतलब उसने जो बोला ना वही सही है, बाकी सब गलत है, ठीक है। इस तरीके से देखा जाता है, उसने जो फैसला कर दिया, अगर सही के पक्ष में किया तो भैया वो तो बहुत खुश है कि चलो सत्य की जीत हुई। अगर उसने गलत के पक्ष में भी कर दिया ना, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, हाई कोर्ट के द्वारा, ठीक है, लोअर कोर्ट के द्वारा, अगर किसी गलत पक्ष के अंदर भी फैसला आ जाता है ना, उसके लिए आ जाता है, तो भी वही सत्य है और जो सही वाला है वो गलत है, ठीक है, ये चीज होता है। तो यहाँ पे सेम तरीके से ना जो जजों को आज वैल्यू दी जाती है, उस समय राजाओं को दी जाती थी, ठीक है। तो राजा को वहां पे सबसे ऊपर माना जाता तो उनके पास अधिकार होता था कि वो किसी का न्याय कर सके, न्याय मतलब किसी को जस्टिस दिला सके, भैया इसके साथ गलत हो रहा है, ये इसके साथ ऐसा नहीं, ऐसा होना चाहिए, ठीक है। ये सजा देने का अधिकार राजा के पास होता था। अब राजा ऐसा नहीं होता था कि अपनी मर्जी से ना किसी को बोल दिया कि तुम्हें मौत की सजा दे रहा हूं, ऐसा नहीं। राजा क्या करता था, विमर्श करता था आपस में ना, जो उसके मंत्रिमंडल होता था उससे विमर्श करता था, जिसमें उच्च कोटि के जो ब्राह्मण हुआ करते थे, ठीक है, जो पढ़े लिखे जो लोग होते थे, बौद्धिक जीव जिन्हों जो होते थे, उनसे बात करता था। अपने मंत्रिमंडल के अंदर में वो करता था विचार विमर्श कि अच्छा ये वाला ऐसा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो उसके आधार पर वो फैसला लेता था। अब जो ब्राह्मण गण भी थे ना, वो ऐसा नहीं होता था कि वो कुछ भी बोल दिए, कि मेरे हिसाब से ऐसा कर दो, ऐसा नहीं भैया, अपने ना घर का गुस्सा वहाँ पे नहीं निकालता था। वहाँ पे क्या करता था, मनुस्मृति के बारे में आपने सुना होगा, यज्ञ वल्लभ के बारे में सुना होगा, और भी बहुत सारे जो पौराणिक ग्रंथ हैं या एग्जाम्पल्स हैं पुराने ग्रंथों के आधार पर, वो पुराने ग्रंथों में जो भी एग्जाम्पल दिए गए कि यार भगवान राम ने इस तरह से किया था, भगवान कृष्ण के समय पे ऐसा हुआ तो उनके टाइम पे ऐसा किया गया था, तो उन एग्जाम्पल का भी यूज करके यहाँ पे सजा दी जाती थी। ठीक है, समझ में आता है? आई होप सो आपको समझ में आ रहा होगा मेरी बात मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। सेम इसी तरीके से आपको इस्लाम धर्म के अंदर में भी देखने के लिए मिलेगा, जो मौलवी हुआ करते थे, ठीक है, जो मतलब जो मस्जिदों के अंदर में या फिर जो उनके धार्मिक गुरु हुआ करते थे, उनके पास अधिकार होता था, सूफी संतों के पास अधिकार होता था कि वो न्याय व्यवस्था को रेगुलेट कर सके। मुगल काल के अंतर्गत भी देखोगे या फिर उनके जो जो इस्लामिक शासक आए उनके अधीन भी देखोगे ना, तो सूफी संतों को अपने पास में रखते थे। ऐसा नहीं होता था सूफी संतों को रख रहे हैं तो भगवान के लिए जरूरत, ऐसा कुछ नहीं हुआ, ऐसा कुछ नहीं भाई। सूफी संतों को इसलिए रखा जाता था ना कि बहुत ज्यादा समझदार लोग हुआ करते थे, ठीक है, बुद्धि से काम लेते थे, राजाओं की तरह ऐसा नहीं गर्म खूने की चलो मार दो पीट दो, ऐसा नहीं होता था। बुद्धि से काम लेते थे, शांत विचार के होते थे, वो अच्छा सोच के आपको बता सकते हैं आइडिया प्रॉपर कि क्या होता है। जैसे आज के समय में हर प्रधानमंत्री, हर सीएम के पास में कुछ आईएएस आईपीएस अधिकारी होते हैं जो उनको सजेशन देते हैं कि सर ऐसा करेंगे ना तो अच्छा होगा। कोई भी रूल रेगुलेशन आता है, ऐसा मोदी जी थोड़ा ना होता कि रात में सोचे और बना दिए, ठीक है, ऐसा नहीं होता। अगर सब ऐसा सोच सोच के बनाने लगे ना इतने अच्छे अच्छे रूल, तो अलग बात है। वो अपनी डिजायर जारी करते हैं कि भैया मेरे मन में ऐसा है, ऐसा कर सकते हैं क्या। फिर उनके जो सजेशन देने वाले लोग होते हैं ना, जो उनके I S I P S अधिकारी हैं, फिर वो उसके ऊपर में गणना करते हैं कि अच्छा हाँ इस तरीके से सर हाँ कर सकते कर सकते, ये वाला सजेशन अच्छा रहेगा, उसके आधार पर फिर वो चीज़ें शुरू होती है। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो सेम इस्लाम धर्म के अंदर में भी सूफी संतों का यही रोल होता था। क्रिश्चियन धर्म के अंदर में भी जो उनके पॉप हुआ करते थे, जिनको धार्मिक गुरु के तौर पर देखा जाता था, और साथ ही साथ उनके पास ये अधिकार होता था कि वो न्याय फैसला कर सके, तो उसके आधार पर यह न्याय किया जाता था। ठीक है, आई होप सो वाला क्वेश्चन बहुत डिटेल में मैंने बताया, समझ में आ गया होगा, क्योंकि जिस तरह से कमेंट आने शुरू हुए थे ना पाँच बजे के बाद जब आपका एग्जाम खत्म हुआ कि सर ये वाला क्वेश्चन छूट गया, नहीं आ रहा समझ में, मैंने गलत कर दिया, मैंने गलत कर दिया, तब मैंने सोचा डिटेल में थोड़ा बताना जरूरी है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो दिल्ली सुल्तानों के अधीन केंद्रीय शासन का वर्णन कीजिए। देखो जब आप ना दिल्ली सुल्तान, दिल्ली सल्तनत और मुगल काल की बात करते हो, दिल्ली मुगल काल की बात करते हो, <clears throat> तो यहाँ पे दो अलग अलग चीजें आती है, सल्तनत काल, दिल्ली सल्तनत और दिल्ली सुल्तान। ठीक है, ये सारे गुलाम वंश के अधीन आते थे। ठीक है, एक ही है, मतलब एक ही वर्ड है, अलग अलग नाम मैंने बोल दिया बस। ये गुलाम वंश के अधीन आते थे, पर जबकि आप मुगल वंश के अधीन में मुगलों का जो पूरा दौर रहा उसको हम यहाँ पे काउंट करके चलते हैं। अगर आप दिल्ली शासन के, दिल्ली सुल्तानों के जो अधीन केंद्रीय व्यवस्था था, अगर आप उसकी बात करोगे तो पूरी केंद्रीय व्यवस्था का जो संचालक होता था ना, मुख्य रूप से जो भरोसेमंद गुलाम हुआ करते थे उनके द्वारा करवाया जाता था। कि मेरा जो गुलाम वंश का मतलब ही है कि वो ऐसा नहीं था कि वो खुद आके रेगुलेट कर रहे हैं, उन्होंने गुलामों को अपनी जगह पे स्थापित कर रखा था, ये चीज़ वो चीज़, बाकी हुक्म के आधार पर वो कार्य किया जाता था। तो जो मेन प्रमुख कार्य हुआ करता था ना, जो भी प्रमुख कार्य है, उसके लिए यहाँ पे गुलामों को, भरोसेमंद गुलामों को यहाँ पे अपॉइंट किया जाता था। प्रशासनिक पदों पर इनकी नियुक्ति की जाती थी सुल्तानों के द्वारा में कि आप ये कार्य करोगे। सुल्तान को जो गद्दी प्राप्त करने में मदद करते थे, ऐसा नहीं था गुलाम के मतलब वो मना कर दिया मैं नहीं कर रहा काम। गुलाम का मतलब ही यही है कि भाई राजा ने जो बोला, सुल्तान ने जो बोला वो करोगे। वो सुल्तान के लिए लड़ते थे, सुल्तान के लिए मरते थे, ठीक है, सुल्तान के लिए वो गद्दी प्राप्त करने का एक रास्ता बनाते थे कि ये इस तरीके से होगा। अब अगर आपने ना वो मूवी देखी होगी जिसके अंदर में दीपा दीपिका पादुकोण और रणवीर कपूर, रणवीर सिंह और शाहिद कपूर था, पद्मावत, उसके अंदर में भी जो आ, मतलब जो रणवीर का रणवीर सिंह था वो भी तो एक गुलाम था ना, एक तरह से पूरा गुलाम वंश का पूरे प्रॉपर बता रखा है किस तरह से क्या चीज़ था, ठीक है। तो उस टाइम को आप देखोगे, उस मूवी को देखोगे तो आपको समझ में आएगा किस तरह से गुलाम वंश था, क्या चीज़ें था, ठीक है, वो आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। सुल्तान के ओहदे के बाद भी जो सल्तनत का सबसे महत्वपूर्ण होता था ना, वो वजीर और दीवाने जो खास हुआ करते, दीवाने वज़रात जो मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री और होम मिनिस्ट्री उसको माना जाता था, ठीक है, कि ये सबसे खास है। गुलामों के बाद में गुलाम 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 तो बाद में आते थे, पर कई बार गुलामों को भी ये पद ऑफर किए जाते थे कि आप इसको इस तरह से चला सकते हो। अगर कोई गुलाम बहुत अच्छा है, कोई बहुत ज़्यादा विश्वास पाता है, तो उसको राजाओं के तौर पर भी अपॉइंट किया जाता था कि आप मेरी जगह राज कर लो, ठीक है। और दिल्ली सल्तनत की जब हम बात करते हैं, सल्तनत काल की बात करते हैं, गुलाम वंश उसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि वो गुलामों के द्वारा ही चलाया जाता था, ठीक है। जो मेन सल्तनत है उसके जो आका थे वो बाहर बैठे हुए थे, उन्होंने अपॉइंट कर दिया कि चलो तुम जीत गए ना, चलो तुम ही चला लो, ठीक है। मान के चलो आपने 20 लोगों को किसी जगह पे लड़ने के लिए भेजा और 20 लोगों को लड़कर वो जगह जीत गए, तो जीत गए तो अब आप मेन चीज़ है कि उन 20 लोगों को वापस बुला लो अपने घर, या फिर आप जाकर वहाँ पे राज करो। तो आपने बोला कि ठीक है तुम वापस क्या आओगे, एक काम करो, आज से मैंने तुम्हें बना दिया, तू है, तू आज से तू इसको पूरा रेगुलेट कर, आज से मालिक तू ही है, बाकी मैं जो बोलूँगा वही करियो। तो बंदा तो सोचेगा अच्छा ठीक है मैं मालिक हूँ, मैं कर रहा हूँ अपने हिसाब से, ठीक है, बट वो मेन ऑर्डर आपका फॉलो कर रहा है। तो उसी तरीके से गुलाम वंश के अधीन किया गया। तो किस तरह का शासन व्यवस्था, तो वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर एट, जहाँ पे हम बात करते हैं किस प्रकार रेलवे की स्थापना ने भारतीय को विजय और प्रशासन में सहायता प्रदान कर। अगर आप रेलवे की बात करते हो तो भारत के अंदर में रेलवे ना, जैसे कई सारे जो लोग हैं जो ब्रिटिश सरकार के प्रशंसक हैं, वो ये मानते हैं कि भैया रेलवे एक बहुत बड़ा मतलब ना कदम रहा जिससे भारत का विकास का दौर शुरू हुआ। ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। अंग्रेजों ने कभी भी भारतीयों के लिए रेलवे नहीं शुरू करी कि भारतीयों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, वो एकदम खुशी के मारे फूले नहीं समाएंगे और बिहार से यूपी आराम से जा पाएंगे, दिल्ली आ जाएंगे। ऐसा नहीं था भैया, ऐसा कुछ नहीं था। अंग्रेजों ने रेलवे की शुरुआत इसलिए करी जिससे वो एक जगह से ना दूसरी जगह ट्रैवल आसानी से कर सके। और रेलवे की शुरुआत ना जोर शोर से शुरू इसलिए हुआ और बड़ी तेजी से इसलिए शुरू किया गया अठारह सौ सत्तावन के विरोध के बाद में। इसका रीजन ये था ना कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था ना इतना नजदीक था ना, मतलब ना हल्का सा ना सुई भर का फासला रह गया, जिसके कारण से हम हार गए, ठीक है। अगर हल्की सी और हम जोर लगा देते ना या हमारा सपोर्ट मिलता लोगों का, तो शायद हमारा जो भारत का जो आज़ादी कहते हैं ना उन्नीस उन्नीस सौ सैंतालीस में, वो शायद अठारह सौ सत्तावन हमें याद करना पड़ता, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस की बजाय हमें याद करना पड़ता अठारह सौ सत्तावन, ठीक है, कि अठारह सौ सत्तावन में भारत देश आज़ाद हुआ, सौ साल पहले।
ठीक है, इसका रीज़न ये था ना कि अंग्रेजी जो सेना थी ना, पूरे भारत की छोटा मोटा तो है नहीं, एक छोर पर उनकी सेना अटकी हुई है, भारत के अंदर में इधर लड़ाई हो रही है, जब तक वो ना इधर इधर से पहुंचेंगे, कहीं से पहुंचेंगे, जब तक में तो खत्म था खेल। तो उसके कारण से रेलवे की स्थापना की गई कि जिससे एक जगह से दूसरी जगह डिस्टेंस आसानी से पूरा किया जा सके, और जो जो उनका मेन एरिया था ना वहां पे सबसे पहले किया गया। एक रीजन तो यह आ जाता है। दूसरा रीजन ये रहता है कि धन निकासी, भैया अंग्रेज आए थे तो ऐसा नहीं था कि वो सिर्फ रेल बना रहे हैं, मकान बना रहे हैं, संसद भवन बना दिया तुम्हारे लिए, इंडिया गेट बना रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं था भैया, ऐसा कुछ रीजन नहीं था। इंडिया गेट नहीं बनाया उन्होंने, मतलब ये सारी चीज़ें कर रहे तो ऐसा नहीं था कि आपके लिए कर रहे, बेनिफिट है आपका। मेन यहाँ पे पर्सपेक्टिव ये था कि वो इन सब चीज़ों को कर तो रहे हैं, पर यहाँ पे ना रेल बिछाया उन्होंने इसलिए क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह वो सारा जो भी संपत्ति है ना आपको खोखला करके ले जा सके। आपको लॉलीपॉप दे रहे थे और आपके घर से जितना भी ना पूरा स्टॉक था ना चीनी उनी का, जिसे लॉलीपॉप बनना था वो ले जा रहे थे। आपके हाथ में एक दो रुपये का लॉलीपॉप दिया, बाकी ले गए। तो इस तरीके से पूरी व्यवस्था। तो और इस रेल ने क्या किया कि सैन्य जो भी सैनिक होते थे ना व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए, प्रशासन व्यवस्था के अंदर में कहीं भी किसी चीज़ की जरूरत है तो उसको पूरा करने के लिए ये रेलवे की स्थापना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जिसको भारत विजय के तौर पे देखा जाता है कि भारत को उसको भारत को उसने सौ सालों के लिए अपने गुलाम बना कर रखा, जस्ट बिकॉज ऑफ रेलवे के कारण से। क्योंकि रेलवे के कारण से भारत के ऊपर में उसकी पकड़ मजबूत होती चली गई। ये कहीं भी एक छोर से दूसरी छोर जाना है तो ईजी से जा सकता था। साथ ही साथ उसका जो प्रशासन करने का तरीका था उसमें भी परिवर्तन किया गया, किस तरीके से कर सकते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद डायरेक्टली जो ब्रिटिश सरकार थी उसके अधीन में आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं, रेलवे का इंपैक्ट इस तरह से आप बता सकते हैं। जो क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, उसके अंदर में टिप्पणी लिखनी है। तो अभी अवध के जमींदार किस प्रकार के थे, मैकॉल इनके बारे में बता सकते हो। जनपद होता क्या है, जो सोलह जनपदों के बारे में मैंने बताया था, महाजनपद उसके वही चीज़ है, वो बता सकते हो। स्वतंत्रता के पश्चात जो भारतीय राज्य की प्रमुख विशेषता किस प्रकार की रही वो बता सकते हो। तो इजी क्वेश्चन है और ऑलमोस्ट अगर आप हमारे The E Nub की वीडियोस देख के गए हो ना तो सारे क्वेश्चन आप करके आए हुए, कोई क्वेश्चन में दिक्कत नहीं रहा होगा और सारे क्वेश्चन मैंने बताए थे। ठीक है, अगर आप ना हमारे आज की वीडियो देख कर गए होगे ना, जो मॉर्निंग में मैंने बताई थी और जिस तरह से मैंने सजेस्ट किया था कि आप ये वीडियो देख के जाना, वो वीडियो देख के जाना, तो भी आप ये करके आए होगे क्योंकि बहुत ईजी क्वेश्चन थे। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड होता है। मैं रिक्वेस्ट बस यही करूँगा आप सभी स्टूडेंट से, सभी व्यूअर्स से कि आपको अगर हमारी वीडियो वैल्यूबल लग रही है तो आप अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें, जो भी आपके फ़ोन में व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पे शेयर करें। और आपका एक एग्जाम और रह रहा है MHI-04 का, तो उसके लिए भी तैयारी कीजिए अच्छे से। और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे हम भी आपके साथ आगे बढ़ सकें और आपके एग्जाम में हमारे और अच्छे से मदद कर सकें, आपके लिए और अच्छे से वीडियोस बना सकें। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.